Information, Entertainment, Employment, Education और लेटेस्ट न्यूज यूट्यूब पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें सत्यमेव न्यूज और प्रेस करें यहां बने बेल आइकन को ताकि आप हमेशा हमारे हर वीडियो से अपडेट रहें नमस्कार आप देख रहे हैं सत्यमेव न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मांसिया चारे बुलिटिन की शुरुबात करेंगे खास कबरों के साथ लेकिन सबसे पहले एक नजर सुर्कियों पर बयाना में ट्रेक्टर ट्रॉली या संतुरित होकर पल्टी हाथसे में तीन महिलाओं की मौके पर हुई मौट सिकंदरा में जमीन पर कबजा करने का मामला आया सामने दोनों पक्षों में बनी हुई है जगड़े की स्तिति नागौर के रियाबडी में पशुचिकित साले भवन हुआ जर जर हाथसे को दे रहा है निमंत्रें और लाटी में पुलिस ने दबिश दे कर पकडिय वैच शराव एक आरूपी को किया गिरफतार और अब खबरे विस्तार से सुमेरपूर पुलिस वरता अधिकारी अमर सिंग चंपावत का जाल और स्थानांतरन होने पर विदाई समारो होटल मान सरोवर सुमेरपूर में आयजित किया गया कारिक्रम में सुमेरपूर प्रधान राजी इंद सिंग देवडा बवानी सिंग राठोर, ब्लॉक प्रारंबिक शिक्षा अधिकारी परबत सिंग राठोर, पूरी सुमेरपुर की जागरुप जनता ने माला और साफा पहना कर विदाई दी वहीं कारेक्रम में सुमेरपुर, सीई पत पर, आबू रोड से स्थाना तरण होकर आया सुमेर सिंग इंदा का भी माला और साफा पहना कर सुमेरपूर शहर में स्वागत किया गया सुमेरपूर में नवनियुक्ती सीयाई सुमेर सिंग इंदा ने कहा कि शहर में अपराधियों में डर और आमजन में पुलिस के प्रदी विश्वास कायम बनाने के लिए जी जान से प्रहत्न करेंगे सिकंद्रा में पाउर हाउस के पीछे रहने वाले कैलाज सिसोधिया की जमीन पर कुछ लोगों द्वारा कबजा करने का मामला सामने आया है दोनों पक्षों में जगड़े की स्तिती बनी हुई है पूरू में भी इसी तरह की हरकत के चलते कोट ने स्टे लगा कर दूसरे पक्ष को पाबंद कर दिया था जिसके बावजूद उन्होंने पैट काट दिये और जुताई करने लगे जब इसकी सूशना स्थानी बुलिस स्थाने में दी गई तो कोई पुलिस कर्मी मौके बर्म नहीं पहुंचा और पीडित कैलास सिसोधिया को ये कहकर भीज दिया कि अपनी समस्या का हल खुद निक जिसके अगरकर्शन टेक रस होगा अंतराश्टी क्रुकेट गौतम गंभी और आरपी सिंग दौपहर साड़े तीन से चार बजे के बीच में ज़ंडी को दिखा कर रवाना करेंगे दो गिलोमीटर लंबी टेक रेस में आमजन भी भाग लेंगे इसके लिए उन्हें रिज रेजिस्ट्रेशन करवाना होगा रेजिस्ट्रेशन का कार्य प्रातह साड़े नौ बजे से शुरू हो जाएगा यहां हजार रहों पुरसकार जीतने का भी मौका दिया जाएगा डिजी फेस्ट की समूची तयारियों को अंतिम रूप दे दिया गया है महान इरिक्षक पुलिस विपिन चंद्र पांडे जिला कलेक्टर डॉक्टर एन के गुपता पुलिस अधिक्षक समाई सिंग गोदारा नगर विकास नियास अध्यक्ष महावी रांग खातरिक जिला पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ पॉलिटेक्निक कॉलेज और आई टी आई का निरिक्षन किया उन्होंने आजिन सल पर बनाये गए डोंग और इनकी व्यवस्थाओं को देखा विभिन गते विधियों के अनुसार तैयारियों का जाइजा भी लिया सोज़ सिटी में गौ सेवा एंबिलेंस 24 गंटे उपलब नहीं होने के कारण गौ पुत्र सेना और हिंदू संगडन की कारिकरताओने उप्खन कारले के बहार पालिका प्रशासन के विरुदनारे बाजी करते हुए गौ पुत्र सेना के जिला अधिक्ष राजकुमार सोनी और तैसील अधिक्ष पदंचन टांक के नेतरतों में ग्यापन उप्खन अधिकारी मुगेश चौधरी और निगरपालिका अधिशासी अधिकारी सुरेश चौहान को सोपा ग्यापन में बताया गया कि सोज़च शहर नेशनल हाईवे पर वसा हुआ है जिसके कारण आए द ग्यापन देने वालो में पाली जिला प्रभारी दिनेश में वाडा नगर अध्यक्ष मनोज राठोर गजेंदर सांखला कमलेश में वाडा संधी पुसैनी विक्रम में वाडा मुर लीदर लखानी बालकिशन उनेचा आधी लोग उपस्तित रहे लाठी कजबे में स्टेट बैंक ओफ इंडिया में मंगलवार को शाखा प्रभंधक अस्थान अतरन होने पर विदाई समारो आईजित कर शाखा प्रभंधक पंकच गोईल को विदाई दे गई और नयपत स्थापिच शाखा प्रभंधक उतकल प्रभाकर का स्वागत किया और पसित लोगों ने शाखा प्रभंधक के कारियों की चम कर तारीफ की वक्ताओं ने कहा कि बैंक ग्रहकों के साथ प्रभंधक का वियावार काफी बढ़ी आ रहा शाखा प्रभंधक ने कहा कि सकारात्मक सोच रखने पर ही आप अपनी मंजिल को पा सकते हैं इस मौके पर गुलाप सिंग भाटी सते नारायन पालिवाल सुन्दरलाल दरजी किशन पमार जमाल दीन ओम प्रकाश माली कान सिंग आदियू पसित रहे दीग का प्रथमवास्तविक अंगरेजी माथयम स्कूल अंगरेजी माथयम स्कूल अड्मिशिन ओपन कक्षा नर्सरी से 8 वी तक दिग राजस्थान गलोबल स्कूल बैंक ओपरोला के पीछे डीग भरतपूर मोबाइल नंबर 977-349191-969785-979762 भरतपूर के डीग में एक मात्र शिक्षा का सर्वोतम स्थान आनन भारती विध्यापीट हरवर्ष दसवी, आतवी और पांचवी बोड का सर्विश्रेष्ट परिक्षा परिना विध्याले परिवार की ओर से सभी विध्यारतियों को हारदिक बधाई हिंदी इंग्लिश मीडियम कक्षा प्ले ग्रूप से दसवी तक अड्मिशन ओपन आननभारती विध्यापीट भूडागेट डी भरतपुर मुबाइल नंबर 9460109393 9414210993 चमन माध्यमिक विध्याले सभी उत्तेण विध्यारतियों को प्रधाना ध्यापक, रमनलाल शर्मा और समस्त विध्याले परिवार की ओर से हारदिक बधाई गांधी विध्यामंदर सीनियर सेकेंडरी स्कूल कक्षान नर्सरी से बारवी तक कला, वानिज और विज्यान वर्क उपलब्द योगिर एवं अनुभवी अध्यापकों ध्यापकों ध्वारा शिक्षन वाहन सुविधा उपलब्द प्रवेश प्रारंब मुबाइल नंबर 9461-623422 गांधी विध्यामंदर सीनियर सेकेंडरी स्कूल कचेहरी पंचायत समीती रोर बयाना भरतपुर गांधी विध्यामंदर की स्थाफ़ना से मुद्धी असी में कि रहे हैं चात्रों को अच्छी सिक्षा देने के लिए इस चेत्र में अच्छी विध्याले की स्थाफ़ना की रहे हैं वर्त्मामीं दिद्याले प्रविष्ग अस्थे युह पुष्या का सिंचायत हैं इसमें ऑष्ञ च्राभर्ण ऑवाड़ और वाड़त आजवर्ण तीनों सम्खाई समद् Pent Tracy आँनिएowski भरतपुर के डीग में एक मांच और सिक्षा का सर्वोतम स्थान मा सरस्वती आदर्श विध्यामंदिर हर वर्ष दस्वी, आठ्वी और पाच्वी बोड का सर्वश्रेष्ट परिक्षा परेणा संपून शिक्षा, संपून संतुष्टी, अनुभवी और योग्य अध्यापको द्वारा अध्यापन विध्याले परिवार की ओर से सभी उत्तीन विध्यार्थियों को हर दिग बधाई प्रधाना ध्यापक, HC, सैनी, व्यास्थापक, महेश्चत, प्रवेश प्रारंब, LKG से दस्वी तक के लिए संपर्क सूथ, 9166-86274, 9462-376051 मासरस्वती आदर्श विध्यामंदिर, भूटागेट, दी, भरतपुर, राजस्थान नागोर के रियापडी उप्खन छेद्र के आलनी आवास कस्बे में पशुचिकसाले भवन जरजर हालत में हुआ है चिकसाले के अंदर कमरों में लगी पट्टियों पर दरारे पड़ गए है, दर्वाजों को दीमक खा गए है भवन खंडर की स्थिती में होने के बावजूद, चिकस्थिकों को इस भवन में बैठने की मजबूरी हो गई है रेफरेंस जगा पर निर्मित होने के कारण इस पर विभागिय मरमत की स्वीकृती नहीं मिल पा रही है सिस्थिती में करीब दो दशक पूरू बनाया ये भवन कभी भी गिर सकता है और भवन बड़े हाथ सो को निमंत्रन दे रहा है लाटी पुलिस ज्वारा मुखबीर की सूचना पर दबिश दे कर अवैच शराब जब की गई इस दोरान एक आरोपी को भी गिरफतार किया गया है लाटी पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार पुलिस अधिक्षक जैसल मेर जग्दीश चंद्र शर्मा के निर्देशन में पुलिस उपाधिक शक पोखरण नानक राम के निर्देशन में लोकल और स्पेशल टीम कारिवाई के दौरान अवैज शराब अपने कबजे में रख कर मुल्जिम प्रेम सिंग, पुत्र गुमान सिंग, जाती राजपूत बेचता हुआ पाया गया जिसमें अर्तालिस पवे अंग्रीजी शराब के साथ बेर की बोतल बरामत कर मुल्जिम प्रेम सिंग को गिरफतार कर लाटी पुलिस थाने में लाये गया जिससे आज नियाले में पेश किया जाएगा रीवा में एक साल पहले बनाई गई उनिवर्सिटी रोड एक बरसाथ भी नहीं चेल पाई फोर लाइन बनाने वाली रोड का ऐसा हाल हुआ कि स्थानी लोग और कॉंग्रेस के प्रतिपक्षनीत आजय सिंग गुर्मीज सिंग मंगू ने निश्पक्ष जाज की मांग की है कॉंग्रेसियों द्वारा धान बोकर विरोध किया गया गुर्वत्ता विगिन कार की आलोचना की गई बीजेपी सरकार पर सीधा निशाना साधा की रीवा की जनता का टेक्स के रूप में जुमा किये गए पैसे का हिसाब सरकार को देना होगा ग्राम देवली कला में बेराक की तीरिया पर वर्षो पुराने रास्ते कोई खेद मालिक ने दबंगई के साथ तार बंदी और काटे की बार लगा कर बंद कर दिया जबकि ये रास्ता आम रास्ता है जो बेरा कतीरिया से नोप सडक की और जाता है रास्ता आवरोज होने से बेरे पर निवास करने वाले ग्रामिनों सहे तो स्कूल जाने वाले बच्चों काना जाना पूरी तरह से बंद हो गया है इस समस्या को लेकर ग्रामिनों ने रायपूर उपखंड अधिकारी को समस्या से अउगत कराते हुए ग्यापन दिया था जिस पर मंगलवार को रायपूर तहसीलदार को मौके पर भेजा गया तहसीलदार ने मौके पर खेत मालिक को बलाकर रास्ता खुलवाया और लिखित मे रास्ता खोलने का समझाईश नामा लिया गया साथी बविश्य में उक्तरास्ता बंद नहीं करने के लिए पावन भी किया गया सरकार डिजिटल इंडिया की बात कर रही है अपनी पीट थप थपाने का काम बड़े जोरो शोरो से कर रही है वहीं हकीकत देखें तो इंटरनेट सेवाएं आए दिन अस्तिवस रहती है बयाना में विबिन सरकारी कारेलों में लगे कंप्यूटर सिस्टम मात्र शोपीज बने हुए है वहीं इन कंप्यूटर उपर काम करने वाले ऑपरेटर्स को भी काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है विवधान को लेकर रवगत करा दिया गया है लेकिन अभी तक कोई सुधार नहीं हो सका है वहीं वयाना में पिछले तीन दिनों से आसमान में छाय काले बादल मंगलवार शाम को जमाजम बारिश के साथ बरस पड़े करीब 15 मिनिट तक हुई बारिश से कजबे के नाले और नालियों सहित सडकों पर भी पानी उफन पड़ा जोसे कुछ समय के लिए बाजार और सबजी मंडी में यात आयाग बात देता हा मंगलवार शाम को हुए इस बारिश के बाद कई दिनों से ओवस बरी गर्मी से परिशान लोगों ने भी सुहानी हवाएं चलने पर राहत की सांस लिवहीं किसानों के चहरे भी खेलो जोरान बच्चों ने भी बारिश का खूब लुफत उठाया MJF Senior Secondary School सभी उत्तीन विध्यार्थियों को प्रधाना ध्यापक लक्ष्वन प्रसाथ सैनी और समस्थ विध्याले परिवार की ओर से हार्दिक बधाई बरतबुर की डीक का एक मात्र सर्वोत्तम शिक्षा का केंद्र पुषपांजली Senior Secondary School दस्वी का सर्वश्रेष्ट परिक्षा परेणा विध्याले परिवार की ओर से सभी उत्तीन विध्यार्थियों को हार्दिक बधाई प्रवेश प्रारम LKG से बार्वी के लिए LKG से पाशवी तक अंग्रेजी माध्यम में वाहन स्वीधा उपलब्द डेरेक्टर मुकीज सिंग राशपूर्थ मुबाइल नंबर 9413-594363 पुषपांजली Senior Secondary School आरे समाजगली सोगर मोहला डीक भरतपुर सरीता Secondary School समस उत्तीन विध्यार्थियों को विध्याले परिवार की ओर से हार्दिक बधाई भरतपुर के डीक का एक माज्र सरो उत्तम शिक्षा का केंडर शालू Senior Secondary School दसवी का शत्प्रतिशत परिक्षा परिणाम विध्याले परिवार की ओर से सभी उत्तीन विध्यार्थियों को हार्दिक बधाई अत्यादुनिक सो विधाई उपलप्त प्रवेश प्रारब व्यवस्थापक नरेंद्र कुमार सैनी मुबाइल नंबर 9785-505936 भरतपूर के डीग में एक मात्र शिक्षा का सर्वोतं स्थान, स्वामी रामसुरूप माधिमिक विध्यामंदिर हरवर्ष दस्वी का सर्वश्षेष्ट परिक्षा परिणाम, अनुभवी और योग्य अध्यापको द्वारा अध्यापन विध्याले परिवार की ओर से सभी उत्तेन विध्यारतियों को हार्दिक बधाई प्रधाना ध्यापक मोतिलाज शर्मा मुबाइल नंबर 9414715981 स्वामी राम सुरूप माधिमिक विध्यामंदिर प्रवेश प्रारंब नगर रोड डीक भरतपुर पज्यत समिती रानी स्टेशन केंद्री मंत्री पीपी चौधरी विधायक मारवाड केसा राम चौधरी जिलाप्रमो पेमा राम चौधरी जिलापरिशत सदस्य कीमा राम चौधरी प्रधान रानी नवरत्न चौधरी उप्रदान रानी किशोर सिंग राजपुरहित सरपंच मोहनाचार्य उप सरपंच बोखराज ग्रामविकासादिकारी सरवेश सेंग वर्डपंच हंसराज चोहान वर्डपंच ललिता देवी वर्डपंच गैत्री देवी वर्डपंच पिखी देवी वर्डपंच मनोहर सुवारा वर्डपंच भावरी देवी वर्डपंच रसिया बाई वर्डपंच विजयराज सोनी वर्डपंच पहादो सेंग उदावत वर्डपंच फिस्ता देवी वर्डपंच हेमाराम चोधरी वर्डपंच हीरलाल मेगवाल और समस्त ग्रामवासी ग्र स्वतंतरता दिवस की हार्दिक शुब कामना है। श्री राम हॉस्पिटल मिराना तिराहा भरतपुर रोड बयाना भरतपुर। टॉक्तर सावित्री मीना, MBBS DGO, प्रसूती एबं स्त्री रोग विशेशग्य, पूर्व चिकित्सक, SNS हॉस्पिटल जैपुर। सुविधाय उपलब्ध, 24 घंटे आपात कालिन सेवाएं, एक्सिरे, कंप्यूटर राइज लैप, 6 चैनल ECG, रोगी के भरती होने की उत्तम व्यवस्था, गर्भवती महिलाओं की जाच और इलाज, मासिक धर्म की अनियमित्ताओं का इलाज, अनुभवी चिकिचक और अत्या धुनिक मशीनों द्वारा समस्प्रकार के उपरेशन, ICU, NICU वार्ड व्यवस्था, प्राइवेट AC रूम, समस्प्रकार की जाच, अनुभवी और सेवा भावी समर्पित नर्सिंग स्टाफ, सामानि और जटल डिलिवरी, नीसंतान दम पत का इलाज, ओपरेशन व्यवस्था, सिजेरियन, हर्निया का ओपरेशन, बच्चे दानी का ओपरेशन, टाके बिना, नसबंदी, पाइल्स का ओपरेशन, एक्टॉपिक प्रेगनेंसी का ओपरेशन, गुर्दे की पत्री का ओपरेशन, मूत्र नली पत्री का ओपरेशन, आशे की पत्री का उप्रेशन अंडाशे की गाठ का उप्रेशन हर्निया का उप्रेशन स्तान की गाठ का उप्रेशन फिसर का उप्रेशन समस्त प्रकार की सुविधाय उपलब्ध श्री राम होस्पिटल में में नरिसम इस्टाप नरेश कटाना शीरा मॉस्टिटल में खाले रहे हैं यह हॉस्टिटल भामासाय द्वारा अधिकरत है। इस हॉस्टिटल में भामासाय द्वारा सभी डिलिवरी और ओपरेशन जिसूर की रते हैं। इस हॉस्टिटल में राजश्री उद्ना जन्रीश रिच्छे उद्ना श्री अधिकरत है। इन यह उद्नाओं के द्वारा सभी महिजम को लाप दिया जाता है श्री राम हॉस्पिटल मिराना तिराहा भरतपुर रोड बयाना भरतपुर फोन नमबर 05648225411 मुबाइल नमबर 9667023619 राजस्थान राज्यपत परिवहन निगम के कर्मचारियों की 13 सूत्री मांगों को लेकर रोडवेज बसे दो दिन की हर्ताल पर होने से यात्रियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है प्राइवेट बसो और निजी वाहनों में यात्रियों को मजबूरन सफर करना पड़ा है रोडवेज बसे बंद रहने से यात्रियों की खासी भीर देखी जा रही है अगर कर्मचारियों की मांगे नहीं मानी गई तो हर्ताल आगे भी बढ़ने की सम्भावना व्यक्त की जा रही है कि अगर कि अगर कि अगर कि मयाना के हिंडान मेगा हाइवेव पर पीलू पुरा के पास रसेरी मोड पर वुद्वार को महिला मजदूरों से बड़ी ट्रेक्टर ट्रॉली असंतुलित होकर पलड़ जाने से उसमें समार तीन महिलाओं की मौके पर ही मौत होगी जबकि करीब दो दर्जन महिला मजदूर घायल होगे जने उपचार के लिए बयाना के राच के अस्पताल में भरती कर आया गया जहां से एक महिला की हालत ज्यादा गंबीर होने पर गहन उपचार के लिए जिलास्पता पतनी शाम सिंग जाटर, 40 वर्ष और सभी घायल महिला भी इसी गाउं की है ट्रेक्टर ट्रोली प्लटने चे तीन महिलाओं की मौके पर मौत हो गई और उन्वीश लोग उसमें इंजर्ड हुए है जोने प्रती तरह के लाज जारी है यह लोग पूरोट के धनाव लिगा आप से और रसेली मोड की तरह आ रहे थे केतों में काम करने के लिए तो यह प्रावली की एक ट्रेक्टर में तरीवर 25-45 मजदूर महिलाएं जा रहे थी और ड्राइवर जिसने दारूपी रखी थी अधादुन तरीके से ट्रेक्टर चला रहा था और ट्रोली को पलट कर ड्राइवर भाग गया जिसमें हमारी मोके पर 19-20 महिलाएं थी वो तो बहुत जादा बैंकर तरीका से घायल पड़ी हुई है अभी एडमिट अस्पताल में हैं लेकिन तीन जो हमारी महिला हैं वो ओनिस्पोर्ट खतम हो गई हमारी मुकमांग यह है कि जब तक हमें पिरसासन पूरी तरीके से आस्वस्त नहीं करेगा जितनी भी महिला मजदूर है यह परिवार से ब्लोंग करती हैं पिरसासन हमारे सामने आए और हमको इस चीज का वॉल्डेशन करें कि इनको कुछ आर्थिक साहिता दी जाएगी तब जाके हम सबसे बड़ा कारण यह था कि जो ड्राइवर था उसने दारूपी रखी थी और अदादून तरीके से ट्रेक्र क लिए आ रहे थी ट्रेक्टर रोली वालों ने बहुत के ट्रेक्र चला रखा तक है इस समय उनकी का नाम किसी कारण पर प्लिटिन से का नाम उनकी मौत हो गई ति वो ट्रेक्र वाला फिन ट्रेक्र को लेके भग गया है का नाम है प्रिजेंट में तीन महिलां की एक्सपार ह सरकार भले ही 6 वर्ष से कम उम्र के बच्चों गर्भवती और धातरी महिलाओं के शोरी बालिकाओं को पूरक पोशाहार देने और उनको कूपोशन से बचाने वाले बच्चों को पूरु प्रात्मिक पार्ट शाला शिक्षा मौया करवाने बस्ती में स्वास्त सेवा उप करवाने के उदेश्य में बस्तियों में आंगनवारी केंद्र खोले गए हैं लेकिन उन केंद्रों में कारेरत कारेकरता की मन मर्जी पर ही चलता है वो भी विशेशकर जो आंगनवारी केंद्र वंचित समुदाय की बस्ती में है तो वहां कारेकरता निरिक्षक लोगों की जानकारी के अभाव का फाइदा उठाते हुए सब्ता में एक ही दिन अपनी मर्जी से केंडर खूलते हैं। जब उनकी मांगो पर ध्यान नहीं दिया गया तो ने हार कर चक्का जाम करना पड़ा वहीं यदि अभी भी सरकार दो दिन के चक्का जाम के बाद भी नहीं चेती है तो आने वाले दिनों में बेमियादी हर्ताल का भी निर्णे लिया चाह सकता है। वैसे तो इस बंद को सभी संगटनों और अने संगटनों ने समर्थन दिया है लेकिन करमचारी नीताओं की माने तो इस हर्ताल से है। लेकिन हर्ताल पर गए संगटनों का दावा है कि भामन्स चाहे इस हर्ताल में शामिल हो ना हो लेकिन करमचारी आज भी काम पर नहीं आये हैं। रास्तान रोडवेज संगर्शिमित्य के आवान पर पूरे रास्तान में 4700 बसों का चक्का जाम अटाल है 13 सुत्री मांग पत्र पर रोडवेज करमचारीं का 12% बिये बकाया है जो 2017 से है। रास्तान रोडवेज के करमचारी जो शेवा निर्थ हैं जनुवरी 2015 से लेकर आज तक उनका ग्रेद्विटिका बुक्तान ने दिया गया है। नई बसें एक जार खरेदने के लिए जो सुतंबर में हमारा समझोता हुआ था 2017 में वो लागू ने क्या नई बरती जो डाईज जार करमचारीं की कमी है वो लागू की जाए इन 13 सुत्री मांग पत्र पर यह आज ये पूरा रास्तान में बंद है जुनु जिपू भी सारी गाडिया बंद है कोई भी करमचारी नस्ताक्षा नहीं किया सब बंद है वो लागू करें सहरास्तान में सभी वागूं लागू कर दिया पर रोड़ वेज को विथिक नहीं दिया गया है जिसे प्रती करमचारी के पांच जार से लेकर 10.000 का नुक्सान हो रहा है बारा बंद हैं दोनों के 600 करमचारी हो वड़ताल पर हैं 170 गाडिया है वो बंद है कि हमारे स्टेट कमेट्री के जो भी प्रदा लिकारी है वो अगर हमारे को जो भी सुचना देंगे तो है निशीद कालने वरताल हो सकती है वरना दो दिन का हमारा चक्का जाम है कल 26 तारीक को शा लड़ाई लड़ रहा था 2014 से परन्तु वो राज का संथन होने एकारण बीजेपी की दबाव में वो हमारे साथ नहीं है परन्तु उनके जो भी करमचारी हो हमारे साथ हैं कोई भी डूठी नहीं करेंगे और बुलिटिन में फिलाल के लिए तना ही देश प्रदेश के तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेंगे सत्यमेव न्यूज